suriya 42। जी हाँ दोस्तों, suriya 42 नाम की जो फिल्म आने वाली है suriya सर की, उसकी अनाउंसमेंट आज से लगभग 8-10 दिन पहले ही कर दी गई है और उस अनाउंसमेंट के टाइम पे ही इस फिल्म का इतना ज़्यादा बड़ा हाइप बन गया है कि इस फिल्म के बारे में अलग-अलग र्यूमर निकल के आ रहे हैं कि इस फिल्म का बजट 1000 करोड़ होने वाला है, इस फिल्म में हमें ये देखने के लिए मिलने वाले हैं, इस फिल्म को वो डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाला है। तो आज मैं आपके सारे सवालों के जवाब देने वाला हूँ कि यह फिल्म आपको कब तक देखने के लिए मिलेगी, इस फिल्म में कौन से डायरेक्टर आपको देखने के लिए मिलेंगे, कौन सी एक्ट्रेस आपको देखने के लिए मिलेगी और क्या इस फिल्म का करेक्ट बजट होने वाला है और क्या यह फिल्म दो पार्ट में बनने वाली है, इस पे भी हम बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस बिल्कुल करिएगा और comment में जरूर बताइएगा कि आप कितना ज्यादा तरीके से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि यह जो फिल्म है यह भी एक अलग ही लेवल वाली फिल्म होने वाली है। मतलब लाइक सलार, आदि पुरुष, प्रोजेक्ट के, पठान, इतनी बड़ी बड़ी फिल्मों को टक्कर देने वाली है यह फिल्म। देखते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं आपको सारे आपके सवालों के जवाब। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि देखो इस फिल्म का जो लोग बोल रहे हैं बजट 1000 करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली होने वाला है, तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं दोस्तों कि ऐसा कुछ भी नहीं है, इतनी बड़ी बजट की फिल्म नहीं है ये। हाँ, बड़े बजट की फिल्म है बट इतने भी ज्यादा बड़े बजट की फिल्म नहीं है कि 1000 करोड़ की, मतलब फिर तो ये एक रिकॉर्ड बना देगी इंडिया की, बट ऐसा कुछ नहीं है। इस फिल्म का जो करेंटली अभी बजट निकल के सामने आ रहा है वह यह है कि सबसे बड़ी बात यह है कि यह फिल्म जो है दो पार्ट्स में बनने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का दो पार्ट आने वाला है। एक फिल्म में ये पूरी कंप्लीट नहीं होगी एक पार्ट में, तो दूसरे पार्ट को अगर हम इंक्लूड भी करते हैं ना तो भी जाके इस फिल्म का जो बजट है वो 700 करोड़ ही होने वाला है, उससे ज्यादा इस फिल्म का बजट अभी नहीं है। और पहले पार्ट का बजट अगर अभी मैं बताऊं आपको तो 250 करोड़ बताया जा रहा है, उससे ज्यादा का बजट अभी नहीं है। और लास्ट में अगर बहुत ज्यादा आगे बढ़ेगा तो भी इस फिल्म का बजट 300 करोड़ होगा, उससे ज्यादा का बजट का इसको इसका नहीं होने वाला है। बाकी अब मैं बताऊं इस फिल्म को डायरेक्ट कौन करने वाले हैं, तो इस फिल्म को डायरेक्टर जो हैं वो अच्छे डायरेक्टर हैं, उनने कुछ फिल्म डायरेक्ट भी की है, जाकि उन्हें उतने ज़्यादा फेम उससे नहीं मिला है बट फिर भी काफ़ी अच्छे डायरेक्टर हैं वो। देखो अब बात करें कि भैया इस फिल्म में हमें एक्ट्रेस कौन देखने के लिए मिलने वाली है, तो एक्ट्रेस की अगर मैं बात करूं तो दिशा पाटनी हमें इस फिल्म में देखने के लिए मिलने वाली है, जो कि देखने लायक होगा क्या काम कर पाती हैं, मतलब अलग ही होगा थोड़ा, बहुत ज़्यादा हो सकता है इनकी एक्टिंग निकल के आए वहाँ पे, बाकी तो देखने लायक होगा। और भी बहुत सारी कास्टिंग अभी बाकी है, मतलब पूरी तरीके से कास्ट रिवील नहीं की गई है, अभी सिर्फ इतना ही डिसाइडेड है कि दिशा पाटनी हमें एज अ एक्ट्रेस लीड और as a actor lead male में हमें देखने के लिए मिलेंगे suriya सर। बाकी देखने लायक होगा कि क्या ये और किस किस कैरेक्टर को अपने साथ इंक्लूड करते हैं और कितनी बड़ी यह फिल्म बनने वाली है। बाकी बड़ी फिल्म तो ये ज़रूर होने वाली है, क्योंकि जिस तरह से इसका बजट है, जिस तरह से इसकी अनाउंसमेंट की गई थी, वह बहुत ही ज़्यादा गजब की थी, मतलब क्या ही बताऊं। और suriya सर इसमें खुद है तो फिर आप खुद ही सोचिए कि एक बड़ी पैकेज धमाल फिल्म हमें देखने के लिए मिलने वाली है। तो दोस्तों अब हम जानें कि भैया इसका रिलीज डेट क्या है, कब तक यह फिल्म हमें सिनेमा घरों में देखने के लिए मिल सकती है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि यह फिल्म जो है आपको अप्रॉक्सीमेटली 2023 के लास्ट तक देखने के लिए मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कहा जा रहा है कि 2023 के लास्ट तक ही हमें यह फिल्म सिनेमा घरों में इजीली देखने के लिए मिल जाएगी। और देखने लायक होगा कि 2023 के लास्ट में हमें देखने के लिए मिलती है या फिर 2024 में चली जाती है, क्योंकि कुछ भी पोस्टपोन हो सकता है। थोड़ा पोस्टपोन तो मुझे लगता है होगी यह फिल्म, और मुझे नहीं लगता कि दो में देखने के लिए मिलेगी। 2024 के मेरे को लगता है फरवरी तक यह फिल्म हमें सिनेमाघर में देखने के लिए मिलेगी। आप बताइए आपको क्या लगता है कि यार 2023 में देखने के लिए मिलेगी या 2024 में? और ये भी बताइएगा आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड है, क्या आप इंतजार कर पा रहे हैं इतना ज़्यादा लंबा? क्योंकि बहुत लंबा इंतजार करना पड़ेगा, लगभग एक साल डेढ़ साल का, और डेढ़ साल का इंतजार करने के बाद एक बढ़िया सी फिल्म हमें देखने के लिए मिलेगी। तो चलिए ठीक है, हम थोड़ा इंतजार भी कर लेंगे। दोस्तों अभी तक ऐसी कुछ अपडेट्स निकल के सामने आ रही है, अगर और कोई अपडेट निकल के आती है तो मैं आपके लिए जरूर लेके आऊंगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए और comment में जरूर बताइएगा आप कितना ज्यादा एक्साइटेड हैं इस फिल्म के लिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।